जय हिंद दोस्तों, welcome to AP ACADEMY. आज हम लोग NCERT की बुक का चैप्टर नंबर 13 पढ़ने वाले हैं, which is Fun with Magnets. इस चैप्टर में हम लोग मैग्नेट के बारे में पढ़ने वाले हैं। मैग्नेट जिसे हिंदी में चुंबक बोला जाता है। आपने कई बार देखा होगा कि कुछ सॉरी तो आपने नोटिस किया होगा कि मैग्नेट्स आपने अपने आसपास भी देखा होगा। जैसे अगर आप बात करें तो मैग्नेट मतलब होता है चुंबक। जो आयरन के पीसेस होते हैं, जैसे आयरन पर्टिकुलरली अगर मैं बात करूं तो मैग्नेटिक एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि जो आयरन के पीसेस होते हैं वो उसके साथ जा करके अटैच हो जाते हैं। तो एक्चुअल में मैग्नेट्स हैं क्या, और मैग्नेट्स में ऐसी कौन सी प्रॉपर्टीज होती है कि कुछ मटेरियल्स उनके साथ जा करके अटैच हो जाते हैं। अब मैग्नेट्स के एग्जाम्पल्स अगर आपको देखने हों तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमारे आसपास हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, ये एक क्रेन है जिसमें ये एक बॉक्स है और इस बॉक्स में ये क्या कर रही है क्रेन, यहाँ से जो वेस्ट पार्टिकल्स है उसको उठा रही है। आपने कभी-कभार देखा होगा कि जो वेस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनको डिपॉजिट करने के लिए या उनको उठाने के लिए क्रेन का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर इस क्रेन के वायर से एक बॉक्स अटैच है और बॉक्स से क्या किया जा रहा है, ये जितने भी, अ, जो, अ, वेस्ट पार्टिकल्स हैं वो सब क्या है, उठाए जा रहे हैं। लेकिन अगर आप यहाँ नोटिस करेंगे तो कुछ आयरन के पीसेस, जैसे अगर वेस्ट मटेरियल में कुछ आयरन के पीसेस होते हैं तो वो यहाँ बॉक्स पे स्टिक कर रहे हैं। अब ये बॉक्स पे चिपक क्यों रहे हैं, what is the reason behind it? तो जब कभी ये देखा गया तो इससे ये समझा गया कि भाई बॉक्स में ऐसा क्या है कि जो आयरन के पीसेस हैं वो उसमें चिपक रहे हैं, व्हाट इज द रीजन? तो फिर रीजन फाइंड आउट हुआ कि इस बॉक्स में नीचे की तरफ कुछ मैग्नेट्स अटैच है। नीचे की तरफ क्या लगा हुआ है, मैग्नेट लगा हुआ है। तो मैग्नेट क्या कर रहा है, उसकी आयरन की जो वो होती है, आयरन मटेरियल्स की जो वेस्ट पार्टिकल्स हैं वो उसके साथ क्या हो रहे हैं, स्टिक हो जा रहे हैं। क्लियर? उसके बाद आपने कई और चीजें भी, भी एप्लीकेशंस देखे होंगे मैग्नेट के, जैसे आपके फ्रिज का दरवाजा, आप जब देखिए आपके फ्रिज का जो दरवाजा होता है वो आप जब बंद करते हैं तो वो अटैच हो जाता है, मतलब वो क्लोज हो जाता है। तो उसका रीजन क्या है? रीजन उसका ये है कि यहाँ पर उसके सरफेस पे एक्चुअल में मैग्नेट लगा होता है।
मैग्नेट क्या करता है, चूंकि ये जो फ्रिज होता है, फ्रिज की जो बॉडी होती है वो बेसिकली हमारी जो होती है वो आयरन की होती है, आयरन मतलब मेटल की बनी होती है। उस कारण से यहाँ पर मैग्नेट लगा दिया जाता है, तो मैग्नेट से क्या होता है, उसका ये जो पोर्शन है वो चिपक जाता है। इसी कारण से आप देखते होंगे कि बिना किसी लॉकिंग अरेंजमेंट के भी आपकी फ्रिज जो होती है वो बंद हो जाती है। फिर इसके अलावा आपने कई और एप्लीकेशंस देखे होंगे, जैसे आपने ये पेंसिल बॉक्स देखा होगा। पेंसिल बॉक्स में बिना किसी लॉकिंग अरेंजमेंट के ये जो पेंसिल बॉक्स का ऊपर वाला हिस्सा है और आप नीचे वाले हिस्से को बंद करें तो आपका पेंसिल बॉक्स बिना किसी लॉकिंग अरेंजमेंट के भी बंद हो जाता है। तो यहाँ पर भी रीजन क्या है, यहाँ पर भी छोटा सा मैग्नेट लगा हुआ है, यहाँ पर भी क्या है, छोटा सा मैग्नेट लगा हुआ है, तो वो मैग्नेट क्या करता है, उस पर स्टिक कर जाता है। फिर इसके अलावा आपने कई ऐसी होल्डर्स भी देखे होंगे जहां पर जो आपकी आयरन की पिन होती है, ये देखिए जो छोटी-छोटी पिन होती हैं वो इस होल्डर में जाके अटैच हो जाती है। आपने देखा होगा एक होल्डर होता है, होल्डर में क्या होती हैं, पिन्स कई सारी अटैच हो जाती है। तो ये पिन का अटैच होना होल्डर्स में, या ये पेंसिल बॉक्स का अटैच होना, या ये रेफ्रिजरेटर का जो डोर है उसका क्लोज होना, तो ये सारे रीजंस क्या हैं, what is the reasons behind it. तो इसका, और इसके अलावा आपने देखा हो कि जो स्टीकर होते हैं, आपने देखा होगा ये जो फ्रिज है, फ्रिज में जो स्टीकर होता है वो स्टीकर कैसे स्टिक होता है, स्टीकर कैसे उसमें अटैच हो जाता है, क्योंकि उसमें पीछे भी मैग्नेट लगा होता है। तो दीज आर द एग्जाम्पल्स जिसके जिस, जो कि मैग्नेट को इफेक्ट को बताते हैं कि what is the effect of magnet. तो यहाँ पर मैग्नेट के कारण ही ये सारी चीजें हो पाती हैं। क्लियर? ये क्रेन में अपना आयरन पीसेस अटैच हो जाते हैं, पेंसिल बॉक्स बंद हो जाता है, ये स्टीकर लग जाता है रेफ्रिजरेटर में, या जो आयरन के नेल्स होते हैं वो होल्डर में अटैच हो जाते हैं। These all are because of magnets. Now अब हम बात करते हैं कि ये मैग्नेट्स की डिस्कवरी कैसे हुई, मतलब ये मैग्नेट एक्चुअली में लोगों को कब पता चला कि हाँ भाई मैग्नेट भी किसी तरीके का एक मटेरियल होता है या प्रॉपर्टी होती है मटेरियल की जो कि उसके मैग्नेटिक जो मतलब कुछ कुछ मटेरियल्स को अपने साथ अट्रैक्ट कर लेती है। तो हमें यहाँ पर इसकी डिस्कवरी समझनी है कि ये मैग्नेट्स डिस्कवर कैसे हुए। तो ये हमारे एक साइंटिस्ट हैं, इस पे कहा जाता था कि ये शेपर्ड नाम के, देयर वाज अ शेपर्ड, मतलब एक शेपर्ड थे जिनका नाम था मैग्नस। ये यहाँ पर इनका नाम क्या था, मैग्नस।
ये कहाँ रहते थे? ये ग्रीस में रहते थे। Who lived in ancient Greece, Greece में रहते थे, ठीक। और ये अपनी शीप को और गोट को रोज टहलाने के लिए माउंटेन्स में लेके जाया करते थे। मतलब उसकी जो शीप होती थी या गोट होती थी उनको चराने के लिए वो क्या करते थे, पहाड़ों पे लेके जाया करते थे। हालाँकि उसके साथ क्या करते थे, वो अपने साथ एक स्टिक लेकर के जाते थे। वो स्टिक किस लिए जाते थे? ताकि इनके कंट्रोल किया जा सके, जो शिप हैं या गोट हैं उनको कंट्रोल किया जा सके। तो इनकी जो स्टिक थी इसमें यहाँ पर क्या हुआ था, आयरन सा एक बना हुआ था, मतलब ये वुडन स्टिक थी लेकिन यहाँ पर इसका आयरन बना हुआ था। तो एक बार इन्होंने ये सरप्राइज हो गए इसको देख करके कि इनका जो ये रॉड है, इनका जो ये वुडन रॉड है जो यहाँ पे आयरन का बना हुआ था इस तरफ, तो वो जाकर के एक माउंटेन से जाकर के अटैच हो गया। और अटैच होने के बाद फिर वो उसको बहुत ज्यादा जोर लगा करके उनको स्टिक को फ्री करना पड़ा। तो ये जो प-, मतलब एक पत्थर था माउंटेन में जिसपे जा करके ये अटैच हो गया, तो वो सरप्राइज हो गए कि भाई ये स्टिक जो है वो उसके ऊपर अटैच कैसे हो गई। तो वहीं से कहा गया कि नेचुरल मैग्नेट, जो नेचुरल मैग्नेट था वो वहीं से फॉर्म हुआ, वहीं से डिस्कवर हुआ कि भाई कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जिससे आयरन का जो मतलब जो आयरन है वो जा करके उससे अटैच हो रहा है, मतलब अट्रैक्ट हो रहा है, मतलब कोई ना कोई ऐसी प्रॉपर्टी है। तो उसी लिए उसको उस टाइम पर बोला गया मैग्नेट्स। मतलब कि उस रॉक को, मतलब उस रॉक को बोला गया, देखिए उस रॉक को जिस, जिस पे ये मैग्नेट, जिस पे ये मतलब ये चिपका हुआ था, जिस पे ये रॉड, उस रॉक को, उस पत्थर को बोला गया मैग्नेटाइट। उस पत्थर को उस टाइम क्या बोला गया, मैग्नेटाइट। तो मैग्नेटाइट क्या था, मैग्नेटाइट कंटेन्स आयरन, मतलब उसमें, अ, ठीक है। और यहीं से हमारा जो जन्म हुआ, the substance having the property of attracting irons are now known as magnets. मतलब कि वो सब्सटेंस, मतलब सब्सटेंस जिनकी प्रॉपर्टी है कि वो आयरन से जुड़ी हुई चीजों को, मतलब ऐसी चीजें जिसमें आयरन हो, ध्यान से सुनिएगा, ऐसी चीजें जिसमें आयरन हो उनको अट्रैक्ट करने के लिए, उनको अट्रैक्ट करने की सब्सटेंस में जो प्रॉपर्टी होती है उसको आज की डेट में क्या बोला जाता है, मैग्नेट।
मतलब the substance having the property of attracting iron are now known as magnet. उसी को मैग्नेट बोला जाता है जो आयरन को अट्रैक्ट कर सके, सब्सटेंस की वो प्रॉपर्टी जो आयरन को अट्रैक्ट कर सके। अब ये थी हमारी स्टोरी आयरन मैग्नेट के ऊपर, मतलब मैग्नेट की जो डिस्कवरी किस तरीके से हुई वो ये स्टोरी थी। अब बहुत सारे लोगों ने देखा है कि बहुत सारे, कई सारे रॉक्स हैं जहां पर अट्रैक्ट होती हैं property of attracting pieces of iron. तो ऐसे ही कुछ कुछ और भी प्रॉपर्टीज होती हैं जिसको हम बोलते हैं। अब देखिए, पहाड़ों पे जो पत्थर मिले, पहाड़ों पे जो पत्थर मिले जिसमें देखा गया कि आयरन की चीजों को वो अट्रैक्ट कर रहे हैं, वो सारे क्या कहलाए? नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेट्स। मतलब वो नेचुरली ऑकर हुए, उसको किसी ने मतलब ढूंढा, मतलब वो नेचुरल थे जो पैदा हुए। क्लियर है ये? ये सारी चीजें आपको क्लियर हुई। अब इसके अलावा भी कुछ आर्टिफिशियल मैग्नेट्स भी बनाए गए। मतलब देखिए, हमारे यहाँ कुछ चीजें नेचुरल होती हैं जो नेचुरली पाई जाती हैं, और कुछ चीजें मैन मेड होती हैं, मतलब वो लोगों के द्वारा बनाई जाती हैं। अब जैसे ये सारे जो मैग्नेट हैं, ये देखिए, ये आप ये देखिए बार मैग्नेट है जो आप यूज करते हैं जनरली, ये देखिए बार मैग्नेट, ये cylindrical magnet, U shaped magnet, ये सारे क्या हैं? ये सारे आर्टिफिशियल मैग्नेट। ये सारे क्या हैं? Artificial magnet. इनको क्या है, लोगों ने बनाया है। आप जो मैग्नेट यूज करते हैं या जो आप मैग्नेट देखते हैं अपने घरों में जो इस्तेमाल होता है या जो आप जिससे खेलते हैं, वो सारे क्या हैं? आर्टिफिशियल मैग्नेट। वो सारे क्या हैं? Artificial magnet. Clear? Now there is an activity, मतलब एक एक्टिविटी परफॉर्म की गई जिससे कि ये पता कराया गया कि भाई ये जो मैग्नेट है उसका इफेक्ट क्या है। आपने पेपर क्लिप्स देखी हैं जिससे पेपर को अटैच किया जाता है, पेपर क्लिप। पेपर क्लिप भी आयरन की बनी होती है। पेपर क्लिप भी क्या होती है? आयरन की बनी होती है। तो इसका इफेक्ट यहां से ऐसे नजर आता है कि यहां पर क्या किया गया, एक बॉक्स लिया गया नीचे, उस पे यहां पर एक रॉड लगाई गई, यहां पर क्या लगाई गई, एक रॉड लगाई गई, क्लियर। और इसके अंदर यहां से एक रॉड के जरिए एक फनल को अटैच किया गया। ये देखिए, ये फनल है, ये क्या है, वो फनल है, ये फनल को अटैच कर दिया गया, ठीक है। और इसके अंदर मैग्नेट रख दिया, इसके अंदर क्या रख दिया, मैग्नेट रख दिया। मतलब यहां पर क्या किया गया, एक कप में एक मैग्नेट को पुट किया और उसको कवर कर दिया पेपर से, ठीक है, ताकि मैग्नेट विजिबल ना हो, ठीक है। फिर इसके अलावा यहाँ पर एक थ्रेड लगाया गया, अटैच किया गया एक थ्रेड, और इस थ्रेड पे जो लगाई गई वो क्या लगाया गया, यहाँ पर क्लिप्स लगाई गई, ये जो पेपर क्लिप है वो लगाई गई। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर पेपर क्लिप लगाई गई और इसको थ्रेड के थ्रू यहाँ से बाँध दिया गया। अब कुछ टाइम के बाद आप नोटिस करेंगे कि ये जो ऊपर की जो क्लिप्स है ना, ये ऊपर की तरफ अट्रैक्ट होंगी। ये जो आयरन की क्लिप्स हैं ये ऊपर की तरफ अट्रैक्ट हो रही हैं। अब ये ऊपर की तरफ अट्रैक्ट क्यों हो रही हैं? क्योंकि इस फनल के अंदर मैग्नेट, इस फनल के अंदर क्या है, मैग्नेट है। इसी कारण से ये जो, जो आयरन की जो क्लिप्स हैं, पेपर क्लिप्स हैं, ये ऊपर की तरफ मूव करेंगे, ऊपर की तरफ ये attract. So this is the effect of magnet. Now let's talk about now what are the magnetic and non magnetic materials. देखिए, इसके लिए आप एक मैग्नेट लीजिए और उस मैग्नेट के आसपास अब कौन से मटेरियल्स को हम मैग्नेटिक मटेरियल्स कहेंगे और कौन से मटेरियल को हम नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स कहेंगे। देखिए, मैग्नेटिक मटेरियल्स मतलब वो मटेरियल्स जो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाए। जैसा कि अभी हमने एग्जाम्पल के तौर पर बताया आयरन। आप मैग्नेट लीजिए और आयरन की कोई भी चीज आप उसके पास लेके आइए और छोड़िए, आयरन अपने आप जाकर के मैग्नेट से जाके चिपक जाएगा। मतलब कि आयरन वो मटेरियल है जो अट्रैक्ट हो जाता है टुवर्ड्स the magnet. ठीक, तो ऐसे आप कई मटेरियल्स का टेस्ट कर सकते हैं। ये आप खुद भी पता कर सकते हैं कि भाई कौन सा मटेरियल मैग्नेटिक है और कौन सा नहीं है। आप अलग-अलग मटेरियल्स के ऑब्जेक्ट्स लेकर के आइए और एक मैग्नेट के पास लेकर के आइए। जो भी मटेरियल मैग्नेट के साथ अट्रैक्ट हो जाएँगे मतलब वो मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं, और जो मटेरियल्स मैग्नेट के साथ अट्रैक्ट नहीं होते हैं मतलब वो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं। मैग्नेटिक मटेरियल्स के एग्जाम्पल क्या है? आयरन है, निकल है, कोबाल्ट है, ये सब क्या है? मैग्नेटिक मटेरियल्स। क्यों? क्योंकि ये ऐसे मटेरियल्स हैं जो अगर आप मैग्नेट के पास लाएँगे तो मैग्नेट उनको खींच लेगा, which gets attracted towards a magnet, मतलब वो जाकर के चिपक जाएँगे। अगर यहाँ पर आप ध्यान से इस फिगर को देखें तो यहाँ पर ए साइड में जो बना है देखेंगे आप मैग्नेट के आसपास ये जो आयरन की नेल्स है देखिए सब चिपक गई मैग्नेट से जाके।
ये क्यों चिपक गई हैं? क्योंकि iron is a magnetic material. Next अगर मैं बात करूं तो वो मटेरियल्स जो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होते हैं उनको नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स बोला जाता है। जैसे हमारा रबर होता है, प्लास्टिक है, स्टेनलेस स्टील है, फेदर है। तो ये सारे क्या एग्जाम्पल्स हैं नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स की। तो अगर आपको खुद भी फाइंड आउट करना हो कि कौन सा ऑब्जेक्ट मैग्नेट को अट्रैक्ट कर रहा है तो आप ऑब्जेक्ट लेकर के आइए। देखिए अब आपके पास कई सारे मटेरियल्स के कई सारे ऑब्जेक्ट्स हैं। जैसे अगर मैं बात करूं आयरन लेकर के आना है तो आप आयरन की बॉल या आयरन की पे-, पेपर क्लिप लेकर के आ सकते हैं। फिर अगर आपको प्लास्टिक का कोई आइटम है तो आप अपनी स्केल लेकर के आ सकते हैं। फिर लेदर की बात करें तो मतलब शू लेकर के आ सकते हैं। तो means you can reach out, मतलब आप सभी चीजें ला करके और मैग्नेट के पास रख सकते हैं ताकि आपको ये ऑब्जर्व हो सके कि कौन-कौन सी चीजें मैग्नेट से स्टिक हो रही हैं और कौन-कौन सी नहीं हो रही। क्लियर हो रहा है आपको ये चीज? क्लियर? अब जैसे कि कई बार ये चीज भी जानी जाती है कि जमीन, हमारी जो सॉइल है, मिट्टी जो है, हमारी जो मिट्टी है उससे मैग्नेट के अट्रैक्शन होता है या नहीं होता है। मतलब जो हमारा सॉइल है वो कैसा मटेरियल है। तो बेसिकली हमारा सॉइल जो होता है वो मैग्नेटिक मटेरियल है या नहीं, ये इस चीज पे डिपेंड करता है कि सॉइल के अंदर आयरन के ट्रेसेस हैं या नहीं। अगर किसी सॉइल में आयरन के ट्रेसेस हैं, मतलब आयरन की फीलिंग्स हैं वहां पर, मतलब वहां पर कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो आयरन के उस सॉइल में हैं, तो वो सॉइल मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि iron is a magnetic material. तो इसको क्या होता है कि आपको मैग्नेट को रब करना पड़ता है। जैसे आप मैग्नेट लीजिए और आप मैग्नेट को रब कीजिए सैंड में या सॉइल में, और फिर उस मैग्नेट को पुल कीजिए। आप देखेंगे कि अगर सॉइल या सैंड के कुछ पार्टिकल्स उस पे स्टिक कर रहे हैं मैग्नेट पे, अगर वो स्टिक कर रहे हैं मैग्नेट पे, मतलब वो मैग्नेटिक मटेरियल है। ठीक। तो बेसिकली क्या है कि ये जो पार्टिकल्स स्टिक कर रहे हैं ये क्या है? ये आयरन है, ये आयरन है जो उस पे स्टिक कर रहा है। मतलब मिट्टी में कुछ आयरन के मात्रा है जो कि क्या कर रहे हैं, उस मैग्नेट पर फिक्स हो रहे हैं या अटैच हो रहे हैं। तो this is the reason behind it कि कभी भी आप सॉइल या सैंड मैग्नेटिक है या नहीं है, इस चीज का पता कैसे लगा सकते हैं? आप मैग्नेट को उसके ऊपर रब कीजिए और फिर देखिए कि मिट्टी का या सैंड का कोई सिरा जो है वो जा करके मैग्नेटिक, मैग्नेट से चिपका है या नहीं चिपका है। अगर नहीं चिपका है देन इट इज ओके, और अगर चिपका है मतलब, मतलब दैट सैंड और सॉइल कंटेन सम आयरन। इसका मतलब ये है कि उस सैंड या सॉइल में आयरन की मात्रा प्रेजेंट।
क्लियर है? तो आप ये अपनी अपनी लोकेशन में जो सॉइल है उसमें आप चेक कर सकते हैं, तो आपको खुद भी पता चल जाएगा। नाउ नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट है पोल्स ऑफ मैग्नेट। अब देखिए पोल्स ऑफ मैग्नेट बेसिकली हमारा जो मैग्नेट होता है, अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर मैग्नेट को अगर हम रब करें सॉइल में, तो जो आयरन फिलिंग्स होते हैं क्या वो पूरे मैग्नेट के ऊपर स्टिक करते हैं? मतलब क्या वो पूरे मैग्नेट पे जाके चिपकते हैं? मतलब कि क्या हम जब मैग्नेट को सॉइल में रब करते हैं तो क्या वो जो आयरन के जो आयरन के जो ट्रेसेस होते हैं वो जो उसमें चिपकते हैं मैग्नेट में, क्या वो पूरे मैग्नेट पे चिपकते हैं? नहीं, वो पर्टिकुलरली कुछ रीजन्स पे चिपकते हैं। जैसे यहां पर आप ये ऑब्जर्व करें इस फिगर में कि यहां पर ये जो आयरन है, ज्यादा से ज्यादा आयरन इस हिस्से में और इस हिस्से में अटैच है, ये बीच के हिस्से में उतना आयरन अटैच नहीं है। तो ये जो आयरन की अटैचमेंट हुआ है या फीलिंग्स हुई हैं वो कुछ रीजन्स में ज्यादा है, कुछ रीजन्स में वो क्या है, ज्यादा है। तो यहां पर अगर आप नोटिस करें तो इस मैग्नेट के एक एंड पे ज्यादा है और फिर दूसरे एंड पे ज्यादा है, मतलब जो दोनों कॉर्नर के एंड्स हैं वहां पर आयरन की फीलिंग्स ज्यादा है, मतलब वहां पर ज्यादा आयरन के ट्रेसेस अट्रैक्ट हुए। क्लियर? तो यहां पर ये जो दोनों एंड्स हैं बार मैग्नेट्स के, जिस एंड पे ज्यादा से ज्यादा आयरन की फिटिंग्स अटैच हुई हैं, इसी को बोला जाता है पोल्स ऑफ मैग्नेट। ये जो पोल होता है वो इन्हीं एंड्स के नियर होता है। तो ये जो एंड्स हैं, मतलब यहां पर देखिए आपने एक मैग्नेट लिया, मैग्नेट को रब किया आपने, अब रब करने के बाद उसमें जो आयरन के पीसेस थे सॉइल के अंदर वो इसके साथ जाके चिपक गए। अब आप ये देखिए कि किस रीजन में आयरन के पीसेस ज्यादा चिपके हैं। अगर आप यहां नोटिस करेंगे तो यहां पर एक इस हिस्से में आयरन के पीसेस ज्यादा चिपके हैं और एक इस हिस्से में चिपके हैं, तो जाहिर सी बात है ये दोनों एंड्स क्या हैं, पोल हैं। इन्हीं के आसपास क्या होगा, पोल होगा, जिसको हम मैग्नेटिक पोल्स कहते हैं। क्लियर? तो यहां पर आयरन फिलिंग्स, मतलब आयरन जो स्टिक करता है मैग्नेट पे, वो किस रीजन में सबसे ज्यादा कर रहा है, उसी के नियरेस्ट क्या होते हैं, पोल्स होते हैं, जिसको हम बोलते हैं poles of magnet. I hope कि आपको समझ में आया होगा poles of magnet. Now next अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट बहुत इंटरेस्टिंग चीज होती है, आप लोगों ने कंपास के बारे में सुना हो। कंपास, बेसिकली जो पहले के समय में जो लोग डायरेक्शंस मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाते थे तो उनको डायरेक्शन पता करने के लिए कंपास की जरूरत पड़ती थी। डायरेक्शन बता देता है, क्या है कि ये डायरेक्शन बता देता है, तो कम ये डायरेक्शन बता देता है। तो कंपास में बेसिकली हमारा मैग्नेट है, मतलब कि मैग्नेट की मदद से डायरेक्शन फाइंड आउट किया जा सकता है कि हमें किस दिशा में जाना चाहिए, और ये कंपास के जरिए लोग बता पाते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ मैग्नेट्स का इस्तेमाल, मतलब मैग्नेट्स बहुत पहले से एंशिएंट टाइम से लोग इस चीज को जानते थे, बहुत सारी प्रॉपर्टीज मैग्नेट्स की हम जान चुके हैं। अब यहाँ पर एक स्टोरी है, चाइना के एक एम्परर थे, चाइना के एक एम्परर थे, उनका नाम था हुआंग टी। ये चाइना के एक एम्परर थे हुआंग टी। इन्होंने एक बार बताया कि इनके पास एक चैरियट है। चैरियट मतलब आप समझ गए, ये ये चैरियट कहलाता है। चैरियट को अब आप बताइए हिंदी में क्या बोला जाता है? रथ, जिसे कहते हैं। आपने महाभारत में देखा होगा लोग रथ पे बैठ करके युद्ध लड़ते थे, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको चैरियट बोलते हैं। तो इस चैरियट में उसने बताया कि उसके पास that he had a chariot with a statue of a lady that could rotate in any direction. इसमें स्टैचू बना हुआ था लेडी का जो कि किसी भी डायरेक्शन में रोटेट कर सकती थी। मतलब the statue of a lady that could rotate in any direction, वो किसी भी डायरेक्शन में रोटेट कर सकती थी। It had an extended arm as if it is was showing the way. ये देखिए यहाँ पर इस लेडी का एक एक्सटेंडेड आर्म है, जैसे कि वो वे बता रही है कि आपको इस दिशा में जाना चाहिए। ये देखिए आप यहाँ से ध्यान से देखिए, ये एक चैरियट है, चैरियट के ऊपर ये एक लेडी का स्टैचू बना हुआ है और ये स्टैचू का जो एक्सटेंडेड आर्म है ये क्या बता रहा है, ये डायरेक्शन बता रहा है। अब इस स्टैचू की भी अपनी एक इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी थी। It would rest in such a position that its extended arm always pointed towards south. देखिए इस स्टैचू की एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी थी कि ये वहाँ पर आकर के, वैसे तो ये घूमता रहता था, लेकिन ये स्टैचू वहाँ पर आकर के रेस्ट पोजीशन पे पहुँच जाता था जब ये जिस पॉइंट पर ये जो इसका एक्सटेंडेड आर्म बता रही है वो साउथ डायरेक्शन में हो। मतलब जैसे ही इसका एक्सटेंडेड आर्म साउथ डायरेक्शन की तरफ होता था ये स्टैचू रुक जाता था।
ये इसकी एक बहुत यूनिक प्रॉपर्टी थी। ये उस टाइम पर वो चाइना के जो एम्परर थे उन्होंने ये बात बताई थी कि उनके पास एक चैरियट था, उसमें एक लेडी थी जो फ्रीली रोटेट करती थी, लेकिन वो रेस्ट कंडीशन पे तब आ जाती थी जब ये एक्सटेंडेड जो आर्म था वो साउथ डायरेक्शन की तरफ शो करता था। मतलब द स्टैचू, अ, का जो डायरेक्शन था वो क्या होता था, पॉइंटेड टुवर्ड्स साउथ। और इसी डायरेक्शन को, मतलब इसी डायरेक्शन को एम्परर लोकेट करके नए-नए प्लेसेस में जाया करते। मतलब उनको ये पता चल जाता था कि भाई साउथ डायरेक्शन किस तरफ। तो एक बार आपको साउथ पता चल गया तो जाहिर सी बात है आप बाकी डायरेक्शंस को पता कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपको साउथ डायरेक्शन पता चल गया तो आप जानते हैं कि उसके लेफ्ट तरफ क्या होगा आपका। अगर मैं बात करूँ साउथ डायरेक्शन की तो साउथ डायरेक्शन के लेफ्ट तरफ क्या होगा, ईस्ट होगा, और उसके राइट तरफ क्या होगा, वेस्ट होगा। तो ये जो चैरियट था और ये जो लेडी थी इसमें स्टैचू, ये इनके डायरेक्शंस की मदद से, इनके डायरेक्शंस की मदद से वो एक जगह से दूसरी जगह जाया करती थी। अब सिमिलरली यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक बार मैग्नेट है, ये देखिए एक मैग्नेट यहाँ पर अटैच किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर एक मार्क बना हुआ है फॉर आइडेंटिफिकेशन, मतलब आइडेंटिफिकेशन के लिए क्या किया गया है, एक मार्क बना दिया गया है मैग्नेट के ऊपर, ठीक है। नाउ अब इस मैग्नेट को धागे के साथ बाँध दिया है। अब धागे के साथ उसको ऐसा बांधा है कि उसके मिडिल में बंधा हुआ है, मैग्नेट के मिडिल में धागा बंधा हुआ है, clear, so that you may suspend it from a wooden stand. अब ये वुडन का, ये लकड़ी का जो स्टैंड है उसके ऊपर इसको स्टिक किया गया है, ठीक है। और इसको इस बात का ध्यान रखा गया है कि ये मैग्नेट फ्रीली रोटेट करे, मैग्नेट क्या करे, फ्रीली रोटेट करे, और ये देखा जाए कि कब ये रेस्ट पे आ रहा है, ठीक है। Let it come to rest, मतलब ये घूमे और घूमने के बाद रेस्ट पे आ जाए। जैसे यहाँ पर ये जो स्टैचू है ये घूम रहा था और घूमने के बाद ये रेस्ट पे एक पर्टिकुलर पोजीशन पे आ जाता था, क्लियर। तो अब वो दो पॉइंट्स आप ग्राउंड पे देखिए, आप ग्राउंड पे वो दो पॉइंट्स देखिए कि किन दो पॉइंट्स पर मैग्नेट जो हो रहा है वो रेस्ट कंडीशन में आ रहा है। मतलब अगर आप देखेंगे कि वो वहाँ पर दो पॉइंट्स आप कलेक्ट कीजिए ग्राउंड पे कि भाई किन दो पॉइंट्स पर आकर के मैग्नेट जो है वो रुक जा रहा है when it comes to rest, clear. आप उसके बाद उन दोनों पॉइंट्स को एक लाइन के थ्रू ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। अब ये लाइन क्या शो कर रही है, वो डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में मैग्नेट जो है वो रेस्ट पोजीशन पे आ रहा है।
मैग्नेट जो है वो किस पोजीशन पे आ रहा है? रेस्ट पोजीशन पे। अब फिर से इस मैग्नेट को रोटेट कीजिए, ठीक है, और फिर देखिए कि फिर से मैग्नेट जब रुकता है तो कौन से दो पॉइंट्स हैं जिस पर रुक रहा है। मतलब कि मैग्नेट जो रुक रहा है वो कौन से दो पॉइंट्स हैं जिस पर मैग्नेट रुक रहा है। क्लियर? मतलब आप इसको फिर से रोटेट करिए तो आप नोटिस करेंगे कि ये उन्हीं दोनों पॉइंट्स पे रेस्ट कर रहा है जिस पे पहले रेस्ट कर रहा है। मतलब कि वो पॉइंट चेंज नहीं होता। मतलब इस एक्टिविटी को आप बार-बार बार-बार करते रहिए तो भी आप ये चीज नोटिस करेंगे कि वो उसी दोनों पॉइंट्स पर आकर के रेस्ट पे आता है। मतलब ये जो रेस्ट पे आता है मैग्नेट, ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन पे ही रेस्ट पे आता है। मतलब कि वो जो पर्टिकुलर डायरेक्शन है ये मैग्नेट उसी उस पे रेस्ट पे आएगा, जिसको हम नॉर्थ साउथ डायरेक्शन कहते हैं। क्या बोलते हैं? नॉर्थ साउथ डायरेक्शन। तो मैग्नेट आप देखेंगे कभी भी आपका जो मैग्नेट होता है वो उसी पॉइंट पर आकर के रेस्ट करेगा जब डायरेक्शन नॉर्थ साउथ में हो। मतलब कि अगर मैं बात करूँ नॉर्थ साउथ डायरेक्शन की, यूज द डायरेक्शन मतलब rising sun in the morning to find out the rough direction towards east. Clear? Where you can do this experiment. If you start facing east to your left will be north. मतलब अगर आप देखिए, अगर आपको ये एक्सपेरिमेंट करना है तो बेसिकली आप सूरज की रोशनी में जब सूरज उगता है तो उस डायरेक्शन में अगर आप देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप ईस्ट की तरफ देख रहे हैं, तो जो आपका लेफ्ट होगा वो क्या होगा, नॉर्थ होगा, और जो राइट होगा वो आपका क्या होगा, साउथ होगा। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि जो आपका मैग्नेट है वो रेस्ट कंडीशन पर तभी आ रहा है जब वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन की तरफ मूव कर रहा है। तो मैग्नेट हमेशा नॉर्थ और साउथ की तरफ ही पॉइंट होता है। तो ये जो एंड होता है टुवर्ड्स नॉर्थ, अगर मैं नॉर्थ की बात करूं, टुवर्ड्स नॉर्थ जो होता है इसको बोलते हैं नॉर्थ पोल, मैग्नेट का नॉर्थ पोल बोलते हैं, क्योंकि एक डायरेक्शन जो रहता है वो नॉर्थ की तरफ रहता है और जो दूसरा डायरेक्शन होता है उसको बोलते हैं साउथ पोल। उसको क्या बोला जाता है, साउथ पोल। तो एक होता है नॉर्थ पोल और एक होता है साउथ पोल। और सारे मैग्नेट्स बेसिकली जो होते हैं उसमें दो ही पोल होते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल, एक होता है साउथ पोल। आप कभी भी मैग्नेट देखिएगा तो मैग्नेट में एक एन बना होता है एक तरफ और अपोजिट डायरेक्शन में एस बना होता है। इसका मतलब ये है कि मैग्नेट के दो पोल्स होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है। और मैग्नेट की इसी प्रॉपर्टी से हेल्प होती है लोगों को ताकि वो डायरेक्शन को फाइंड आउट कर सके। मैग्नेट की ये प्रॉपर्टी होती है जिसके कारण बहुत सालों से पहले के समय से जो ट्रैवलर्स चला करते थे, मतलब एक जगह से दूसरी जगह जो ट्रैवलर्स जाया करते थे, तो वो डायरेक्शन इसी हिसाब से फाइंड आउट करते थे। जैसे बेसिकली जितनी भी आपके जहाज होते हैं, जब आप समुंदर में जाइए तो समुंदर में उनके पास एक कंपास होता है, तो वो कंपास से बेसिकली क्या करते हैं, डायरेक्शन फाइंड आउट करते हैं कि हम किस डायरेक्शन में। क्लियर? आपने ये देखा होगा, ये कंपास है, ये कंपास है, ये कंपास एक डिवाइस है जो कि डायरेक्शन बताता है। क्लियर? तो ये रेस्ट कहाँ पर आकर के, देखिए मैग्नेट, ये जो मैग्नेट है ये हमेशा कहाँ पर आकर के रेस्ट करेगा, जब भी ये नॉर्थ साउथ फेसिंग हो, मतलब ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही रेस्ट करता है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा किस तरीके से मैग्नेट की प्रॉपर्टी की मदद से हम डायरेक्शन को फाइंड आउट करते हैं। तो आई होप कि आपको ये चीज क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मेक योर ओन मैग्नेट। देखिए खुद का मैग्नेट एक बनाया जा सकता है, इसमें कुछ नहीं करना होता। इसमें क्या करें आप, एक रेक्टेंगुलर पीस ले लें आयरन का, ये खुद का आप मैग्नेट बना सकते हैं। एक रेक्टेंगुलर पीस ले लें आप आयरन का, ठीक है। बहुत सिंपल मेथड है ताकि आप मैग्नेट बना सकें। सबसे पहले आप क्या करिए, एक रेक्टेंगुलर पीस, पीस लीजिए आयरन का, उसको एक टेबल पे रख दीजिए, ठीक है। Now take a bar magnet. अब आप एक बार मैग्नेट लीजिए, एक बार मैग्नेट आप लीजिए और उस बार मैग्नेट के एक सिरे को उसके साथ अटैच करिए, मतलब कि उसकी एक एज के साथ उसको अटैच करिए। मतलब जैसे ये आपका बार मैग्नेट है, ये आपका बार मैग्नेट है, तो बार मैग्नेट की एक एज अगर आप देखेंगे तो ये एक एज जो है ये इसके साथ अटैच कर दीजिए। मतलब यहां पर ये क्या है अपना बार मैग्नेट और ये हमारा क्या है रेक्टेंगुलर जो है अपना आयरन, रेक्टेंगुलर आयरन। आप इसको क्या करेंगे, आप इसको यहां से शुरू करेंगे, क्लियर। वैसे मैंने यहां बनाया है बट आप यहां से शुरू करेंगे इसको और इसको इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में उसको मूव करेंगे, मतलब उसको जेंटली ऐसे एज के थ्रू बार मैग्नेट को और इस आयरन पीस में इसको यहाँ तक लेकर के आएंगे और यहाँ से फिर इस बड़े फिर इस बार मैग्नेट को उठाएंगे और उठाने के बाद फिर वापस यहाँ रख देंगे।
मतलब कि ये जो डायरेक्शन चलेगा, ये आपने उठाया और उठा करके फिर वापस यहीं रख दिया, उठा करके फिर वापस यहीं रख दिया, और फिर इसको पीछे की तरफ ऐसे एज के थ्रू उसको मूव कराएँगे पीछे की तरफ। क्लियर? फिर उसको लिफ्ट करेंगे। ऐसे आप कम से कम 30 से 40 बार करिए। कितनी बार? 30 से 40 बार करेंगे आप। तो फिर आप कुछ टाइम के बाद नोटिस करेंगे कि ये जो आयरन है, ठीक है, और उसके बाद क्या करिए आप, आयरन के वो जो पिन होते हैं ना, जो पेपर पिन होता है या जो आपने देखा हो पिन जो होते हैं, उनको ले करके आइए और इसके आयरन बार के पास में रखिए। तो आप नोटिस करेंगे कुछ टाइम के बाद, अगर कुछ टाइम के बाद आप नोटिस करेंगे कि इस आयरन बार में, मतलब इस आयरन के बार में भी वो जा करके स्टिक होने लगेंगे। स्टिक होने का मतलब क्या है? मतलब ये जो आयरन का पीस है अब वो मैग्नेट बन गया। तो क्या बन गया? मैग्नेट। ये जो आयरन का पीस था, रेक्टेंगुलर पीस, उसको आपने क्या बना दिया? मैग्नेट बना दिया। तो इस तरीके से आप अपना एक मैग्नेट बना सकते हैं। 30 से 40 बार करिए। अगर उसके बाद भी अगर अटैच नहीं हो रहा है तो आप फिर से उसको करते रहिए जब तक वो एक टाइम के बाद ऐसा होगा कि जब वो अटैच कर जाएगा। क्लियर है? तो this is your make your own magnet. Now what is the attraction and the repulsion between magnets? देखिए, आप लोगों ने एक कंसेप्ट हमेशा पढ़ा होगा, opposite poles attract each other. जो अपोजिट पोल्स होते हैं वो एक दूसरे से अट्रैक्ट होते हैं और जो, अ, अ, सेम पोल होते हैं वो एक दूसरे से दूर जाते हैं। तो यहाँ पर भी अट्रैक्शन और रिपल्शन कैसे होता है मैग्नेट्स का, उसका यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। यहाँ पर ये देखिए दो गाड़ियाँ ली गई हैं। देखिए एक ये नीले रंग की गाड़ी है और एक ये लाल रंग की गाड़ी है। ये खिलौनों वाली गाड़ी है, ये जो आप घरों में खिलौना देखते हैं गाड़ियों वाला, इसमें क्या किया है, मैग्नेट को इसके ऊपर अटैच कर दिया है। रबर बैंड से क्या किया है, मैग्नेट को बाँध दिया है। और यहाँ पर ये ऑब-, ये देखिए, ये एक्सपेरिमेंट आप अपने घर में भी कर सकते हैं। इसको आपको घर में करके ऑब्जर्व करना है। आप क्या करिए, दो गाड़ी लेके आइए, मतलब खिलौने वाली कार लेके आइए, उसके ऊपर एक मैग्नेट चिपका दीजिए। मैग्नेट को रबर बैंड से चिपका दीजिए, इधर एक मैग्नेट को रबर बैंड से चिपका दीजिए। अब आप गाड़ी को इस तरीके से प्लेस कीजिए कि मैग्नेट का जो ए गाड़ी है, मतलब ये जो नीली वाली है, इसका जो नॉर्थ पोल है वो इस गाड़ी के बैक साइड हो और साउथ पोल फ्रंट साइड हो। और इस वाली नीली वाली गाड़ी में, सॉरी लाल वाली गाड़ी में नॉर्थ पोल फ्रंट साइड हो और साउथ पोल बैक साइड।
और फिर आप इन दोनों गाड़ियों को पास ला करके देखिए कि ये दोनों गाड़ियाँ एक दूसरे से आके चिपक रही हैं या एक दूसरे से दूर जा रही हैं। मतलब यहाँ पर आपको दो कंडीशन रखनी है। एक तो गाड़ी का जो फ्रंट है नीली वाली, उसके फ्रंट में साउथ पोल रखिए और बैक में नॉर्थ पोल, और जो लाल वाली है उसके फ्रंट में नॉर्थ पोल रखिए और बैक में साउथ पोल। इस तरीके से आप मैग्नेट को अटैच कीजिए और फिर दोनों गाड़ियों को एक दूसरे के पास लाइए। तो आप नोटिस करेंगे, आप और खुद आप ये खुद ऑब्जर्व कीजिए, ये आपको खुद ऑब्जर्व करना है कि भाई ये दोनों गाड़ियाँ एक दूसरे के पास आ रही हैं या एक दूसरे से दूर जा रही हैं। You should have to decide. मतलब ये आपको वो एक्सपेरिमेंट करके पता चलेगा कि ये दोनों गाड़ियाँ एक दूसरे के पास जा रही हैं या दूर जा रही हैं। तो उससे आपको ऑब्जर्वेशन हो जाएगा। और अगर आप ये चीज करके देखेंगे तो आप देखेंगे ये दोनों गाड़ियाँ एक दूसरे की तरफ खींची चली आएँगी। क्यों? क्योंकि दोनों के अपोजिट पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। एक तरफ उसका साउथ पोल है और एक तरफ क्या है उसका नॉर्थ पोल, तो वो क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। सिमिलरली यहाँ पर एक और कंडीशन का इस्तेमाल किया गया है जिसमें कि ये जो लाल वाली गाड़ी है इसका नॉर्थ पोल और आगे की तरफ है और साउथ पोल पीछे की तरफ है। अब क्या कर दिया है, इसमें क्या कर दिया है, नीली वाली गाड़ी में इसमें साउथ पोल आगे की तरफ कर दिया है और नॉर्थ पोल पीछे की तरफ। मतलब सिंपली क्या किया है, इस गाड़ी को घुमा दिया, इस गाड़ी को घुमा के इसके पीछे रख दिया है। मतलब अभी ये गाड़ी आमने सामने थी, अब इस गाड़ी को घुमा के इसके पीछे रख दिया है। अब आप इससे ऑब्जर्व कीजिए कि कार जो हो रही है एक दूसरे से अट्रैक्ट हो रही है या एक दूसरे से दूर जा रही है। तो आप यहाँ नोटिस करेंगे चूँकि यहाँ पर ये दोनों सेम पोल है तो सेम पोल में हमेशा रिपल्शन होता है और रिपल्शन का मतलब होता है एक दूसरे से दूर जाना। तो ये हमारा अट्रैक्शन होता है और रिपल्शन होता है। अब मैग्नेट एक्चुअली एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो मैग्नेट की प्रॉपर्टीज भी लूज होती है। कई बार क्या होता है, आपकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जो होती है, या तो देखिए जनरली अगर आप किसी मैग्नेट को लीजिए और उस मैग्नेट को आग के ऊपर रख दीजिए, थोड़े टाइम बाद आप देखेंगे कि उस मैग्नेट की जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है वो खत्म हो जाएगी। तो बेसिकली हीटिंग के कारण, या आप उस मैग्नेट पे हैमर मारते हैं, क्लियर, या उसको आप गिरा देते हैं फ्रॉम सम हाइट, तो उसकी जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होती है वो वीक हो जाती है, क्लियर। तो इसीलिए मैग्नेट को सेफ रखने के लिए यहाँ पर आपने देखा हो कि मैग्नेट को सेफ रखने के लिए कई कई तरीके का इस्तेमाल किया जाता है ताकि हमारा मैग्नेट जो है वो सेफ रहे और वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को लूज ना करे। और बेसिकली हमारे घरों में जो कैसेट्स होती हैं या जो टेलीविज़न होता है, मोबाइल होता है, इससे मैग्नेट को दूर रखा जाता है।
इससे मैग्नेट को दूर रखा जाता है क्योंकि इससे मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जो होती है वो हार्म होती है। तो यहाँ पर आकर के हमारा मैग्नेट का चैप्टर ख़त्म होता है। आई होप कि आपको मैग्नेट्स के बारे में समझ में आया होगा और सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट उठता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। अदरवाइज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर कीजिए। So guys thank you, have a good day, जय हिंद, नमस्कार।